हाय फ्रेंड्स, मैं हूं Nilofar Khan, welcome to my channel. तो आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी muharram special khichda की रेसिपी, बहुत इजी तरीके से आप लोगों के साथ शेयर करूंगी फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, अगर मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करें ताकि आपको मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले और मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो करें। तो चलो फटाफट से शुरू करते हैं।
तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने ली हूँ ढाई कप कुटा हुआ गेहूँ। ये किराने की शॉप में आपको बहुत इजीली मिल जाता है। तो ये लेंगे हम ढाई कप। और यहाँ पे ये ली हूँ मैंने जौ, छिलके उतरी हुई जौ है, ये डेढ़ कप है। तो जितना ये लेंगे उसका आधा हम इसमें ये जौ इस्तेमाल करेंगे। तो ये भी मैंने रात भर के लिए जो है भिगो के रख दी। ये भी आपको किराने की शॉप में इजीली मिल जाएगा। तो ये दोनों को भी हम ओवरनाइट के लिए सोक करने के लिए रख देंगे। तो मैंने रात को इसको भिगोने के लिए रख दी थी। और अब हम एक प्रेशर कुकर में इन दोनों को जो है डाल देंगे, नमक और हल्दी डाल के, और इसको हम पकने के लिए रख देंगे। तो यहाँ पे मैंने कुटा हुआ गेहूँ डाल दी हूँ, अब जौ डाल देंगे। तो ये रात भर के लिए आप भिगो के रख दें तो सुबह में जो है आपका फटाफट से जो है khichda बनने के लिए ये तैयार हो जाएगा। तो इसमें डालेंगे हाफ टी स्पून haldi powder, नमक डालेंगे, नमक अपने टेस्ट के हिसाब से डालें। और इसमें पानी थोड़ा ज़्यादा डालेंगे, तो मैं एक लीटर के आसपास जो है पानी डालूंगी। जितना ये लेंगे जौ और गेहूँ उसका हम तीन गुना पानी डालेंगे। तो पानी अच्छे से डाल देंगे, वरना जो है नीचे जो है लगने लगेगा। और अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद जो है प्रेशर कुकर को बंद करके हम इसको गैस पे चढ़ा देंगे पकने के लिए। पहले इसको लो फ्लेम पे पकाएंगे, उसके बाद जो है गैस की फ्लेम को हाई करके दो सीटियाँ तक पका लेंगे, दो से तीन। तो और यहाँ पे देखिए मैंने दालें जो ली हूँ ये है चने की दाल। तो एक कप चने की दाल है तो वन फोर्थ कप यहाँ पे चावल लेंगे, वन फोर्थ कप लेंगे उड़द की दाल और वन फोर्थ कप लेंगे इसमें मसूर की दाल और वन फोर्थ कप लेंगे इसमें arhar ki daal और वन फोर्थ कप लेंगे पीली वाली मूंग की दाल। इन सबको जो है मैंने एक घंटा पहले धो के भिगोने के लिए रख दी हूँ, भीगने के लिए। तो यहाँ पे देखिए ये हमारी जौ और गेहूँ था, ये भी अच्छे से गल गया है। तो इसको चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए ये अच्छे से गल गया है। बस इसको हम जो दाल गोटे हैं उससे जो है इसको हम घोट लेंगे अच्छी तरह। तो मैं इसमें थोड़ा सा पानी डाल के इसको घोट लूँगी और ये नीचे बिल्कुल भी नहीं लगा है। तो अच्छे से इसको हम घोट लेंगे, ये देखिए इस तरह, ताकि ये जो है अच्छे से मैश हो जाए। तो इसको घोटने के बाद जो है हम जिसमें khichda बनाना है उसमें हम इसको ट्रांसफ़र कर देंगे। तो मैं एक बड़े बर्तन में जो है इसको डाल दूँगी और वापस से हम प्रेशर कुकर लेंगे, उसमें हम ये दालें जो है वो डाल देंगे। तो यहाँ पे मैंने डाल दी चने की दाल। तो चने की दाल को जो है वो पहले आप भिगो के रख दें और इसमें जो सारी दाल है वो डाल देंगे। तो यहाँ पे मैंने मसूर की दाल ली हूँ और इसमें हम डाल देंगे arhar ki daal, यानी कि तुअर की दाल, और लेंगे उड़द की दाल। तो सारी जो दाल है वो एक साथ इसमें डाल देंगे हम। यह पीली वाली मूंग की दाल, और इसमें डालेंगे चावल। चावल आप जो भी आप जो घर में बनाते हैं वही चावल लेंगे। तो हम लोग जो है बासमती का टुकड़ा खाते हैं, तो इसलिए मैंने जो घर में जो चावल रखा हुआ था वही मैं इस्तेमाल कर रही हूँ खिचड़े के लिए। तो अब इसमें हम नमक डाल देंगे और हल्दी डाल देंगे। तो हल्दी हाफ टी स्पून, नमक अपने टेस्ट के हिसाब से डालें। और इसमें भी हम तीन गुना पानी डाल देंगे अच्छे से और अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद गैस पे इसको चढ़ा देंगे पकने के लिए। तो पहले आप 10 मिनट के लिए जो है लो फ्लेम पे रखें, उसके बाद गैस की फ्लेम को हाई रख के दो से तीन सीटें आए तक हम इसको पका लेंगे। तो देखिए अभी दो से तीन सीटी तक मैंने इसको पका ली हूँ। तो दाल जो है बहुत ही अच्छे से गल गई है। इसको भी हम एक बार चेक कर लेते हैं। ये देखिए मैं दिखाती हूँ, दाल देखिए कितनी अच्छे से गल गई है और ये आधा जो है ये मैश भी हो गया है, लेकिन फिर भी हम इसको जो है दाल घोटने की मदद से अच्छे से इसको घोट लेंगे इस तरह, ताकि अच्छे से जो चने की दाल जो अक्की अक्की दिख रही है वो भी अच्छे से जो है मैश हो जाए। क्योंकि ये सारी दालें जो है वो अच्छे से गल गई है, बस चने की दाल जो है एक एक वो दिख रही है उसको भी हम इस तरह घोट लेंगे तो वो भी जो है मैश हो जाएगा। तो वापस से हम प्रेशर कुकर चढ़ा देंगे, उसमें डालेंगे हाफ कप तेल और इसमें हम प्याज डाल देंगे। तो प्याज इसमें मैंने आधा डाली हूँ, आधा जो है हम तड़के के लिए रखेंगे और गार्निश करने के लिए। तो प्याज को हम फ्राई कर लेंगे और इसमें हम दो से तीन तेज़पत्ता डाल देंगे। अब जो है हम ये जो खिचड़े के लिए जो है mutton का कोरमा बना लेंगे। तो इसके लिए यहाँ पे प्याज लाल कर रही हूँ। प्याज अच्छे से देखिए लाल होना शुरू हो गया है। तो अब इसमें हम डालेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। तो यहाँ पे मैं ढाई चम्मच जो है अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दूँगी और इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और इसमें हम ऐड करेंगे अभी पाउडर मसाले। तो सबसे पहले यहाँ पे डालेंगे हाफ टी स्पून haldi powder और वन टीस्पून डालेंगे लाल मिर्च का पाउडर। तो वन टीस्पून लाल मिर्च का पाउडर डालेंगे और दो टेबलस्पून डालेंगे इसमें धनिया पाउडर और थोड़ा सा पानी डालेंगे ताकि मसाला जो है वो जले नहीं और अच्छे से इसको मिक्स करेंगे। एक दो, एक से दो मिनट के लिए हम इसको भून लेंगे। तो देखिए मसाला जब अच्छे से भून जाएगा इसमें हम mutton ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मैंने एक किलो mutton ली हूँ, अच्छे से इसको साफ़ करके हम धो लेंगे। और यहाँ पे ये हड्डी वाला भी है, आप चाहे तो बोनलेस में भी बना सकते हैं। तो mutton डाल के अच्छे से जो है इन मसालों के साथ हम भून लेंगे mutton को।
तो मैं अच्छे से इसको मिक्स कर लूँगी और गैस की फ्लेम को भी हाई रख के जो है mutton को अच्छे से हम भून लेंगे पाँच से दस मिनट के लिए। तो उसमें नमक ऐड कर देंगे। नमक मैं पहले डालना भूल गई थी। नमक डाल के अच्छे से इसको मिक्स करेंगे। और ये देखिए mutton जो है अभी 10 से 15 मिनट के लिए अच्छे से भून चुका है। आप देख सकते हैं इसमें जो पानी मैंने डाली थी वो पानी भी अच्छे से सूख गया है। और अब इसमें हम थोड़ा सा पानी डालेंगे और प्रेशर कुकर को जो है बंद करके mutton को गलने के लिए रखेंगे। तो पहले हम गैस की फ्लेम को लो रखेंगे पाँच से सात मिनट के लिए, उसके बाद हाई फ्लेम पे इसको दो सीटी आए तक हम इसको पका लेंगे। तो देखिए दो सीटी के बाद हम इसको खोल के चेक कर लेते हैं। mutton भी अच्छे से गल चुका है, बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है इसमें से। तो अभी थोड़ा सा हम इसको भून लेंगे। थोड़ा इसमें पानी थोड़ा ज़्यादा है तो पानी को जो है हम ड्राई कर लेंगे, पूरा नहीं, बस थोड़ा सा जो पानी है उसको हम सुखा लेंगे। तो mutton भी अच्छे से अभी भून गया है। तो देखिए mutton को मैंने 10 से 15 मिनट के लिए अच्छे से भून ली हूँ। इसमें जितना पानी था वो भी पानी सूख गया है। तो अब जो हमने खिचड़े के बर्तन में जो दाल वगैरह सब जो डाले थे इसी में ही हम ये कौरमे को भी डाल देंगे, mutton कौरमे को, और अच्छे से अभी इसको मिक्स करेंगे। गैस को जो है मैंने ऑन कर दी हूँ। और अभी ये जो सारा khichda और ये सब जो है अच्छे से इसको हमें पकाना है mutton के साथ में। तो खिचड़े में जो है बहुत ही अच्छा फ्लेवर आ जाएगा mutton का। तो अच्छे से इसको मिक्स करेंगे। नमक वगैरह जो है वो आप जो है इस वक्त चेक कर लें, अगर नमक कम ज़्यादा लगे तो आप इसमें ऐड कर सकते हैं। तो अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे और यहाँ पे देखिए खिचड़े को पकने के लिए रखेंगे और साथ ही में हम डाल देंगे वन टेबलस्पून चाट मसाले का पाउडर और वन टेबलस्पून डालेंगे गरम मसाले का पाउडर। और चाट मसाले का जो पाउडर है उस, वो डालने से जो खिचड़े का बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है, तो ये ज़रूर ऐड करें। और नमक में कम लग रहा था तो नमक भी मैंने इसमें डाल दी हूँ। अब इसको वापस से अच्छे से मिक्स करेंगे एक बार। तो अच्छे से इसको मिक्स करेंगे और अभी पकने के लिए रख देंगे। तो khichda थोड़ा सा गाढ़ा है तो मैं इसमें गर्म पानी थोड़ा डालूँगी और इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे। तो इसको हम पकने के लिए रखेंगे स्लो फ्लेम पे, वरना जो है नीचे लग जाएगा। तो अभी एक पैन में हम तेल गरम करने के लिए रखेंगे। अभी खिचड़े में हम तड़का देंगे, तो उसके लिए यहाँ पे जो प्याज हमने बचा के रखे थे वो सारा प्याज जो है इसमें डाल देंगे और प्याज को गोल्डन ब्राउन होने तक हम इसको फ्राई कर लेंगे। और साइड में जो है वो khichda भी पक रहा है तो उसको भी हम पकने के लिए रखेंगे। और तब तक जो है ये प्याज को भी हम तल लेंगे, थोड़े से गार्निश के लिए रखेंगे और थोड़ा जो है हम तड़क इसमें डाल देंगे, खिचड़े में डाल देंगे। तो देखिए प्याज भी जो है गोल्डन ब्राउन हो चुका है। तो मैं आधा जो प्याज निकाल लूँगी। जब हम सर्व करेंगे तब भी हम थोड़ा प्याज डाल के, हरा धनिया डाल के इसको सर्व करेंगे। तो उसके लिए मैं थोड़ा सा प्याज इसमें से निकाल लूँगी।
और थोड़ा सा तेल भी जो है वो कम कर देंगे और उसके बाद हम डायरेक्ट खिचड़े में इसको डाल देंगे। तो देखिए हमारा तड़का भी रेडी है, डायरेक्ट हम इसको खिचड़े में डाल देंगे। और यहाँ पे देखिए khichda हमारा पक रहा है स्लो फ्लेम पे। तो 10 से 15 मिनट हो गया है इस खिचड़े को पकते हुए। तो अच्छे से इसको मिक्स कर देंगे और इसके ऊपर हम ये जो गार्निश करने के लिए थोड़ा सा हरा धनिया, हरी मिर्च और नींबू और अदरक के लच्छे जो मैंने काट के रखी थी वो थोड़ा थोड़ा अब इसमें डाल देंगे। और बाकी का जब हम गार्निश करने के लिए रखेंगे, जब बॉल में हम सर्व करेंगे तब के लिए मैं थोड़ा सा बचा के रख दूँगी और थोड़ा इसमें हम अब डाल देंगे। तो khichda फ्रेंड्स बिल्कुल रेडी है सर्व करने के लिए। तो इसको हम एक बाउल में सर्व कर लेंगे। तो बहुत ही यम्मी और डिलीशियस khichda जो है हमारा रेडी हो चुका है। इसको हम एक बाउल में सर्व कर लेंगे और ऊपर से जो है बिरिस्ता, अदरक के लच्छे, हरी मिर्च और हरा धनिया लेमन से जो है गार्निश कर देंगे और गर्मा गर्म इसको हम सर्व करेंगे। तो फ्रेंड्स आप लोगों को मेरी रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। साथ ही में बेल आइकन को क्लिक करें ताकि आपको ऐसी वीडियो की अच्छी अच्छी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले और मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो करें। तो मैं इंशाल्लाह मिलूँगी आप लोग को नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much. अल्लाह हाफिज़।